Hello everyone, my name is Chhail Singh Bhati, physics faculty in Resonance Kota. तो अपना चैप्टर चला लाइट, और लाइट में आज जो, जो टॉपिक इस जो लेक्चर में कवर करेंगे वो है Spherical lens, है ना। Spherical lens क्या होता है, इससे पहले अपन ने स्फेरिकल मिरर की बात कर चुके हैं, ठीक है। फिर अपन ने एक, अ, रिफ्रैक्शन की बात कर चुके हैं, रिफ्रैक्शन थ्रू ग्लास स्लैब बात कर चुके हैं, फिर अ, आपके प्रिज्म से कैसे रिफ्रैक्शन होता है वो बात कर चुके हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक आया हुआ है आपका Spherical lenses, है ना। Spherical lenses क्या होता है, उससे रिफ्रैक्शन कैसे क्या होगा उसकी बात करते हैं, सिंपल सी बात है। तो पहले एक सिंपल सी डेफिनेशन के Spherical lenses होते क्या हैं, ठीक है, या फिर लेंसेज क्या होते हैं वो बात करते हैं। तो a lens is a piece of transparent refracting material bounded by two spherical surface और वन स्फेरिकल एंड अदर जो है वो आपकी प्लेन सरफेस भी हो सकती है, ठीक है। या तो दोनों आपके स्फेरिकल हो सकते हैं या फिर उसमें से एक स्फेरिकल हो और एक प्लेन हो तो भी अपन उसको जो है स्फेरिकल लेंस की कैटेगरी में डाल सकते हैं। अगर दोनों प्लेन हुआ तो फिर वो आपका स्लैब बन जाएगा, ग्लास स्लैब, जो कि इससे पहले वाले लेक्चर में आप पढ़ के आए हो, ठीक है। तो दोनों में से कम से कम एक तो स्फेरिकल होना ही चाहिए, तभी वो अपन स्फेरिकल लेंस की कैटेगरी में आएगा, ठीक है। तो सिंपल से क्या है, बस एक ग्लास स्लैब ही मान लेते हैं जिसमें से एक सरफेस क्या कर दिया हमने स्फेरिकल कर दिया, फिर दोनों भी स्फेरिकल कर सकते हैं। ट्रांसपेरेंट मटेरियल है जिसमें क्या लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी तो रिफ्रैक्शन का फिनोमिना होगा, ठीक है। ये बेसिकली स्फेरिकल लेंस कहाँ कहाँ यूज आते हैं, तो आपके जो मोस्ट ऑफ द कंपोनेंट्स है कौन कौन से, जिसमें आप बोल सकते हैं कि जो अपना, अ, मैग्नीफाइड ग्लास होता है, या फिर, अ, जो अपना जो, जो माइक्रोस्को-, जो माइक्रोस्कोप होता है, जो टेलीस्कोप होता है, है ना, या जो कैमरा होता है, या अपन बोल सकते हैं कि, अ, अ, कैमरा की बात कर ली, या फिर जो प्रोजेक्टर होता है उसमें भी अपना जो है ये इसके अपने यूज़ किए जाते हैं, किसके, आपके लेंसेज के यूज़ आते हैं, Spherical lenses के, ठीक है। अब ये दो टाइप के होते हैं, जैसे आपके स्फेरिकल मिरर जो थे कॉन्वेक्स और कॉन्केव, तो ये भी सेम जो है दो टाइप के होते हैं, कॉन्केव और कॉन्वेक्स। तो इसकी बात करते हैं स्फेरिकल, Spherical lenses, तो ये दो टाइप के होंगे, एक होगा आपका कॉन्वेक्स लेंस और एक होगा कॉन्केव लेंस। तो convex lens and concave lens जो होंगे ये अपने दो टाइप के हो जाएंगे। अब इनकी डेफिनेशन देखते हैं सिंपल सी। पहले बात करें कॉन्वेक्स और कन्वर्जिंग लेंस भी बोलते हैं इसको, कन्वर्जिंग लेंस। तो कॉन्केव लेंस बोलें या कन्वर्जिंग लेंस बोलें, दोनों एक ही चीज़ है। कन्वर्जिंग लेंस क्यों बोलते हैं, इस, इसका रीजन अभी आपको पता चल जाएगा, क्योंकि ये आफ्टर रिफ्रैक्शन रेज को जो है क्या करता है, कन्वर्ज करता है, एक पॉइंट पे मिला देता है। कन्वर्जिंग का मतलब होता है एक पॉइंट पे लाइट को मिला देना, तो ये मिला देता है, ठीक है। चलिए, या फिर लाइट को पास लेके आता है, ठीक है। तो कॉन्वेक्स और कन्वर्जिंग लेंस क्या होता है, a lens which which thick at the center and thin at the edges is called is called convex lens. क्या बोला है? कैसा लेंस जो कि मिडल में से थिक हो और आपका एजेस जो होती हैं बाहर वो वहां से थिन हो, तो उसको बोलते हैं अपन कॉन्वेक्स लेंस। कैसा होगा ज्योमेट्री? सिंपल सा ऐसी कुछ, ये इसका मिडल पोर्शन, तो ये तो आपका जो है थिक है और ये एजेस जो है इसकी थिन है, तो इस तरीके का जो होता है आपका लेंस वो आपका दोनों स्फेरिकल सरफेस है, बीच में से मोटा हो और साइड से एजेस से जो होगा पतला होगा, तो वो अपना कॉन्वेक्स या फिर कन्वर्जिंग लेंस की कैटेगरी में आ जाएगा। ये इसका डायग्राम बन जाएगा, ठीक है। पर अगर बात करें सेकंड वाले की, सेकंड हो जाएगा वो हो जाएगा कॉन्केव। कॉन्केव का इसका उल्टा बोल दो, कॉन्केव जो है इसका उल्टा रिवर्स है, क्या हो जाएगा कि lens, a lens which thin at the center and thick at the edges are called concave lens, जिसको अपन डाइवर्जिंग लेंस भी बोलते हैं, क्योंकि ये रेस को आफ्टर रिफ्रैक्शन फैला देता है, दूर दूर कर देता है, तो डाइवर्जिंग लेंस भी बोल सकते हैं या फिर कॉन्केव लेंस बोल सकते हैं, है ना। ये मतलब पूरा मिरर का उल्टा ही है, जो अपने कॉन्केव और कॉन्वेक्स जो मिरर पड़े थे उसका जस्ट रिवर्स है लेंस के अंदर। तो जो अपन ने इमेज फॉर्मेशन पढ़े थे, तो है ना, image formation by concave mirror and convex mirror पढ़े थे, जो वो हाँ, जो वहां पे कॉन्केव के लिए पढ़े थे यहाँ वो कॉन्वेक्स के लिए पढ़ने हैं, और जो वहां पे कॉन्वेक्स के लिए थे वो यहाँ पे कॉन्केव लेंस के लिए आ जाएंगे। मतलब उल्टा करना है बस, सेम केसेस सबको सेम रहेगा। अगर वहां पे अगर आपको समझ में आया है कि मेरे कैसे बनते हैं, तो सेम यहाँ पे बस कॉपी करना है उसको, ठीक है। तो ये हो गए अपने दो टाइप के, ये इसकी भी डायग्राम बना लेते हैं, इसका बनाया तो है ना, तो कैसा, तो ये कुछ ऐसा बनेगा, बीच में से पतला और एजिस से कैसा होता है, मोटा होता है। छू के भी अपन पता कर सकते हैं, छू के भी पता कर सकते हैं कि कौन सा जो है कॉन्वेक्स है और कौन सा कॉन्केव है। बीच में से एजिस को पतलेंगे, मतलब अपन पकड़ के देखेंगे पता चल जाएगा अपन को, ठीक है। इसके बाद जो है वो कुछ आपकी टर्मिनोलॉजी है जिसके अपन बात करते हैं, है ना। तो जिस कुछ सिंपल डेफिनेशंस आती हैं जिसकी अपन बात कर लेते हैं, तो वो सिंपल डेफिनेशंस इसके रिगार्डिंग, ठीक है ना।
पहले अगर बात करें, अ, अपन तो पहले इसका डायग्राम बनाते हैं एक सिंपल सा। जैसे मैंने बोला कि वो ऑब्वियस सी बात है ये दो स्फेरिकल सरफेस से बाउंडेड है, मतलब यहाँ पे दो स्फेरिकल सरफेस मतलब दो इसके स्फेयर से मिलके बने होंगे, मतलब इसका इस, एक स्फेयर इस तरफ अलग होगा और इस सरफेस का स्फेयर एक इस तरफ अलग होगा। दो स्फेयर है तो दो सेंटर ऑफ कर्वेचर भी आएँगे। इस स्फेयर का सेंटर कुछ यहाँ आएगा, इस वाले स्फेयर का सेंटर कुछ यहाँ आएगा। इसको अपन सी वन बोल सकते हैं, इसको सी टू बोल सकते हैं। तो मतलब Spherical lenses में दो सेंटर होते हैं। अब दो सेंटर हैं तो दो रेडियस ऑफ कर्वेचर भी रहेगी। ये रेडियस अपनी हो जाएगी आर वन हो जाएगी और ये वाली जो है वो are to हो जाएगी, तो आर वन are to, ठीक है। एक इसमें इस लेंस का भी एक सेंटर रहेगा जिसको अपन ऑप्टिकल सेंटर बोलेंगे, उसकी डेफिनेशन भी लिखेंगे, ठीक है। ऑप्टिकल सेंटर एक्चुअल आपकी डेफिनेशन क्या है। एक प्रिंसिपल एक्सिस रहेगी, प्रिंसिपल एक्सिस होगी दोनों सेंटर को ज्वाइन करने वाली लाइन प्रिंसिपल एक्सिस हो जाएगी। एक फोकस भी रहेगा जिसकी भी बात करेंगे। तो ये कुछ टर्मिनोलॉजीज है जिनकी अपन बात करेंगे, है ना। यहाँ पे सेम है, सेम ऐसा इसके साथ भी होगा, ऐसा इसका भी एक सेंटर होगा यहाँ पे, इसका भी एक और एक इधर, तो इसके भी दो सेंटर हो जाएँगे, एक इधर एक इधर, सी वन और C two, centre of curvature, इस तरीके से, ठीक है। अब कुछ बात करते हैं इसकी कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस की। सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है, प्रिंसिपल एक्सिस किसको बोलेंगे, ऑप्टिकल सेंटर किसको बोलेंगे, ठीक है। ऑप्टिकल सेंटर यहाँ पे वही काम करेगा जो वहाँ पे पोल करता था। पोल याद है ना मिरर में, है ना, तो मिरर का जो अपर्चर का जो आपका सेंटर होता था वो यहाँ पे बात करते हैं अपन, ठीक है ना। तो फर्स्ट आ जाएगी अपनी, अ, सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर हो जाएगा सिंपल से अपना, तो centre of curvature of lens, of lens is the, is the center of the sphere of which it forms a part.
Because a lens has two, has two spherical surface, spherical surfaces, so, so it has two center of curvature, इसको हम बोलेंगे C1 and C2। ठीक, क्या बोला है कि the center of curvature of the lens is the center of sphere of which it's form a part. मतलब जिस ये वाली स्फेरिकल सरफेस और ये वाली स्फेरिकल सरफेस जिस स्फीयर का पार्ट है उस स्फीयर का सेंटर जो होगा वो हो जाएगा मेरा सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब ऑब्वियस बात है यहाँ दो स्फेरिकल सरफेस है, है ना, तो दो स्फीयर का पार्ट है ना, ये वाली जो है, ये वाली सरफेस जो है वो एक इस वाले स्फीयर का पार्ट है और ये वाली सरफेस जो इस वाले स्फीयर का पार्ट है, तो दो स्फीयर का पार्ट होंगे क्योंकि दो स्फेरिकल सरफेस है, तो दो सेंटर ऑफ कर्वेचर आएँगे इसलिए, है ना, तो इसको सी वन और सी टू बोल दिया अपन ने, है ना। सेकंड हो जाएगी अपने रेडियस ऑफ कर्वेचर, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर भी जो है वो दो होगी, क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो सेंटर है तो सेंटर को ज्वाइन करेंगे तो दो सेंटर ऑफ कर्वेचर, दो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगी। The radius of curvature of the surface of a lens is the radius, is the radius of the sphere, of the sphere of which the surface forms a part. क्या बोला है? The radius of the curvature of the surface of a lens is the radius of a sphere of which the surface forms a part. वही सेम, सेम चीज है, दो स्फेरिकल सरफेस है, दो स्फीयर होंगे, दो स्फीयर होंगे तो उन स्फीयर की जो रेडियस होगी जि-, जि-, है ना, जिसका वो स्फेरिकल सरफेस पार्ट है वो अपनी क्या हो जाएगी, रेडियस ऑफ कर्वेचर होगी। आर वन आर टू क्या हो जाएगी, R one R two, R one and R two, दो हो जाएगी। ठीक है, थर्ड हो जाएगा प्रिंसिपल एक्सिस, है ना, the line joining C1 and C2, center of curvature 1 and 2, the line joining C1 and C2 are called प्रिंसिपल एक्सिस is known as principal axis, है ना। फोर्थ बात करें तो ये समझ में आ गया ना, ये अपना सी वन ये सी टू दोनों को ज्वाइन करने वाली लाइन होगी वो प्रिंसिपल एक्सिस हो जाएगी, ठीक है। फिर बात करते हैं अपन ऑप्टिकल सेंटर की। ऑप्टिकल सेंटर क्या, ऑप्टिकल सेंटर क्या होता है, तो ऑप्टिकल सेंटर देखेंगे यहाँ पे कहीं होगा, है ना, वो भी समझाते हैं क्या होगा। तो ऑप्टिकल सेंटर बात कर लेते हैं पहले, है ना। If a, if a ray of light, if a ray of light is incident on a lens such that after refraction, after refraction through a, through the lens, through the lens, the emergent, the emergent, the emergent ray is parallel to the incident ray. Then the point at which the refracted ray intersects the principal axis is called, is called optical center. क्या बोला यहाँ पे, सिंपल सी बात बोली है कि if a, if a ray of light is incident on a lens such that after refraction through the lens the emergent ray is parallel to the incident ray, obviously बात हो गई वो तो। Then the point of which the refracted ray intersect the principal axis is called optical center. इसको समझते हैं। ये अपना क्या बनाया अपन ने, कॉन्वेक्स लेंस, ये इसका यहाँ पे और यहाँ पे सेंटर को तो ये प्रिंसिपल एक्सिस बना देते हैं, ये प्रिंसिपल एक्सिस मान लेते हैं यहाँ पे, है ना। इसका सेंटर कुछ सी वन यहाँ पे, इसका सेंटर कुछ सी टू यहाँ पे। अब ये मान लो एक पैरेलल रे आई, अब यहाँ पे एक मीडियम से दूसरे मीडियम एंटर कर रही है, तो एंटर करेगी तो यहाँ पे क्या होगा, रिफ्रैक्शन होगा, तो रिफ्रैक्शन होगा तो ये कुछ, अब यहाँ पे नॉर्मल का है तो नॉर्मल होता है स्फेरिकल सरफेस का नॉर्मल उससे सेंटर से पास होता है, तो इस सरफेस का सेंटर इस तरफ है तो कुछ वो सेंटर हो गया है ना, तो ये सही है, इस सरफेस का सेंटर कुछ इस तरफ हो गया, तो सेंटर की तरफ जो है वो बैंड हो जाती है, ऐसे नहीं, ये रे जाएगी ऐसे पैरेलल रे, और ये क्या हो गया कुछ इस तरीके से जो है वो आपकी क्या हो जाएगी, बैंड हो जाएगी, और फिर आफ्टर रिफ्रैक्शन जो है कुछ या इस तरीके से चली जाएगी ये तो यहाँ पे, तो इस केस में तो। पर अगर ये पैरेलल रे ऐसी नहीं होती, कुछ ऐसे आती है ना, तो वो थोड़ी ऐसे बैंड होती और फिर ऐसे चली जाती, तो मतलब ये इंसिडेंट रे ऐसी थी, इमरजेंट रे इसके पैरेलल हो जाती है, तो ये वाली जो रे है वो है रिफ्लेक्टेड रे, ये इमरजेंट रे है, ये क्या है, इंसिडेंट रे। तो incident ray, refracted ray and emergent ray. तो इमरजेंट रे इंसिडेंट रे के हमेशा पैरेलल होती है आफ्टर रिफ्लेक्शन, ये आपका ग्लास स्लैब में भी अपन देखा था, ठीक है। और इस प्रिंसिपल एक्सिस पे ऐसा पॉइंट, या फिर हम बोल सकते हैं ऐसा पॉइंट जिसमें ये जो रिफ्लेक्टेड रे है वो प्रिंसिपल एक्सिस जिस पॉइंट पे आपका इंटरसेक्ट कर रही है वो पॉइंट क्या जो ऑप्टिकल सेंटर हो जाएगी, वो पॉइंट ऑप्टिकल सेंटर हो जाएगा। अभी ऑप्टिकल सेंटर अंदर भी हो सकता है, बाहर भी हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ कट कर, ये राइट को ऐसे निकल के ऐसे कट करती तो यहाँ आ जाता कुछ, ठीक है, तो वो अंदर भी हो सकता है, बाहर भी हो सकता है। बस मेन समझने की बात है कि वो, वो पॉइंट होता है जिसमें आफ्टर रिफ्रैक्शन, ठीक है, तो जो रिफ्रैक्टेड रे होती है वो जिस पॉइंट पे प्रिंसिपल एक्सिस को इंटरसेक्ट करती है वो पॉइंट मेरा ऑप्टिकल सेंटर हो जाता है। और अपने कोर्स में क्या थिन लेंसेज है, तो थिन लेंसेज केस में अपन बात करते हैं, तो थिन लेंसेज में अपन ये बोल सकते हैं कि है ना कि ये जो इंसिडेंट रे है वो बिना डेविएट हुए निकल जाए, मतलब क्या कि अगर ये बहुत ही जो, जो लेंस होगा बहुत ही पतला होगा, थिन लेंसेज होगा, ये बहुत ही पतला लेंस होगा, तो ये रे आएगी इसमें थोड़ा सा रिफ्रैक्शन, हल्का सा रिफ्रैक्शन होगा और ये हल्का सा ऐसा, तो ये बहुत ही कम जो है डेविएशन आने वाला है। तो मैं ऐसा बोल सकता है कि ये रे जो है सीधी निकल गई बिना डेविएट हुए, बिना डेविएट हुए सीधी निकल गई, और तो जिस पॉइंट से निकलती है, है ना, अपन बोल सकते हैं प्रिंसिपल एक्सिस जिस पॉइंट को कट करती है या जिस पॉइंट से पास होती है उसको अपन बोल सकते हैं कि आपका वो ऑप्टिकल सेंटर है, ठीक है। पर वो सिर्फ थिन थिन लेंसेज के लिए ही आपका ये बोलते हैं, बाकी तो ऑप्टिकल सेंटर जो एक्चुअल में होता है उसकी डेफिनेशन ये होती है, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है फोकस, है ना, तो फोकस की बात करते हैं। फोकस पॉइंट क्या होता है, फिफ्थ, फोकस बात करें तो parallel ray, a parallel rays of light fall on a lens and after refraction they, they actually meet or appears to meet at a point, at a point. This, this point is known as focus point. क्या बोला, सिंपल सी बात बोली है कि अगर कोई पैरेलल रे ऑफ लाइट है वो फॉल करे किसी लेंस पे, तो लेंस से रिफ्रैक्शन होने के बाद वो किसी पॉइंट पे एक्चुअली मीट हो रही है या फिर आपके अपीयर टू मीट हो रही है, मतलब अपन बोल सकते हैं आपका डाइवर्ज होगी पर वो पीछे एक्चुअली मिल नहीं सकती, तो अपन उसको अपीयर टू मीट पीछे मीट करवाएँगे, ठीक है ना। तो ऐसा पॉइंट जो होगा जिसमें या तो एक्चुअली मीट हो रही है या फिर अपीयर टू मीट हो रही है, तो उस पॉइंट को जिस पे ऐसा हो रहा है उसी पॉइंट को मैं फोकस पॉइंट बोलूंगा। और फोकल लेंथ की बात करें, फोकल लेंथ तो वो हो जाएगी अपनी तो distance between, तो distance between focus point and optical centre is called focal length. ये बात कर रहे हैं अपन, जैसे ये बात कर रहे हैं इसकी कॉन्वेक्स लेंस की बात कर रहे हैं, तो कॉन्वेक्स लेंस के केस में अगर बात करें तो कॉन्वेक्स लेंस में अगर वो पैरेलल रेज आई, पैरेलल रेज आई इसके अंदर घुसी, यहाँ पे क्या रिफ्रैक्शन होगा, रिफ्रैक्शन होने के बाद एक किसी एक पॉइंट, ये क्या, ये इसको कन्वर्जिंग लेंस बोलते हैं, तो ये क्या पैरेलल रेज को मिला देता है, तो जिस पॉइंट को मिलाएगा उस पॉइंट को अपन फोकस पॉइंट बोलेंगे। और ये ऑप्टिकल सेंटर से लगाकर ऑप्टिकल सेंटर ओ से लगा एफ की जो बीच की डिस्टेंस है इसको अपन स्मॉल एफ बोलते हैं, फोकल लेंथ बोलते हैं एफ, ठीक है, ये हो जाए। या फिर बात करें कॉन्केव के केस में, कॉन्केव के केस में क्या होगा, ये आपका डाइवर्जिंग लेंस, तो एक अगर पैरेलल रेज को फैला देगा, पैरेलल रेज को फैला देगा, तो पैरेलल रेज को अगर फैला देगा तो ये अब ये आपका डाइवर्जिंग रेज है, तो डाइवर्जिंग कभी मिल नहीं सकती, इसको पीछे मीट कराएंगे, तो पीछे जिस पॉइंट है ना, तो आप जिस पॉइंट पर अपीयर टू मीट है वो, वो अपना फोकल पॉइंट होता है, या ऑप्टिकल सेंटर से लगाकर फोकस का जो डिस्टेंस होगी वो अपनी फोकल लेंथ हो जाएगी, ठीक है। तो ये फोकस वाला जो है पैरेलल लाइट जो है आफ्टर रिफ्रैक्शन हमेशा फोकस से पास होगी, पैरेलल रे आफ्टर रिफ्रैक्शन हमेशा फोकस से पास होगी, ये आपको इमेज फॉर्मेशन में हेल्प करेगा, है ना। वहां पे भी ऐसे होता था, अब याद करो कौन से कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर में जो प्रिंसिपल एक्सिस की जो पैरेलल रेज होती थी वो हमेशा आपकी प्रिंसिपल एक्सिस पैरेलल जो है वो आफ्टर रिफ्लेक्शन, वहां पे रिफ्लेक्शन होता था, आफ्टर रिफ्लेक्शन हमेशा फोकस से पास होती थी, यहाँ पे आफ्टर रिफ्लेक्शन जो है फोकस से पास होगी या फिर अपीयर टू आपकी पास होगी, ठीक है ना। तो ये अपन बोल सकते हैं, तो ये आपके इमेज फॉर्मेशन में आपको हेल्प करेगा, ठीक है। तो इसी के साथ जो है ये टॉपिक खत्म होता है। इसके बाद जो अपन पढ़ेंगे इमेज फॉर्मेशन पढ़ेंगे किसके, कि इन दोनों लेंसेज की हेल्प से जो है अपन इमेज फॉर्मेशन कैसे कर सकते हैं, तो वो अपन नेक्स्ट लेक्चर में कवर करते हैं इसको। Thank you so much.